नमस्कार। क्या आप जानते हैं कि ज्योतिष शास्त्र में सिर्फ लग्न कुंडली देखने से ही सारा प्रेडिक्शन हो जाता है? क्या नक्षत्रों का कोई रोल नहीं? आजकल ज्यादा से ज्यादा ज्योतिषी जो पुराना हमारा ज्योतिष शास्त्र था उसको फॉलो न करके सिर्फ लग्न कुंडली को देख के विश्लेषण करते हैं। इस वजह से ज्यादातर से ज्यादातर प्रेडिक्शन गलत साबित होते हैं। तो चलिए हम लोग स्टडी करते हैं एक ऐसे ज्योतिष सिस्टम में जहां पे वैदिक, केपी और नाड़ी तीन ज्योतिष सिस्टम को मिला के स्टडी करेंगे। वैदिक क्योंकि जो माँ है ज्योतिष सिस्टम का, जो बेस है Astrology का, वो स्टडी करेंगे, पहले बेसिक्स का स्टडी करेंगे। फिर हम लोग पढ़ेंगे कृष्ण मूर्ति पद्धति जो पूरा का पूरा नक्षत्रों और उपनक्षत्रों पर आधारित है, और साथ में पढ़ेंगे नाड़ी ज्योतिष, नाड़ी यानी जो कॉम्बिनेशन ऑफ हाउसेज हैं। कहते हैं अकेला चना घड़ा नहीं फोड़ सकता, तो नाड़ी ज्योतिष और केपी ज्योतिष भी वही कहता है कि कोई एक अकेला ग्रह रिजल्ट नहीं दे सकता, यानी जब तक किसी और ग्रह का सपोर्ट ना मिले वो रिजल्ट कन्वर्ट नहीं होता। तो ये तीनों कॉम्बिनेशन को जब हम मिला के स्टडी करते हैं तो एक अलग ही प्रेडिक्शन शुरू होता है, एक अलग ही रिजल्ट आता है। तो मैं आचार्य पंकज और आपका स्वागत है वास्तु शिखर में। सबसे पहले हम समझते हैं कि ये कोर्स जो ऑनलाइन कोर्स है ज्योतिष का, वो कैसे हम लोग करेंगे। कोर्स का जो मोड होगा वो ऑनलाइन होगा और Vastu Shikhar डॉट कॉम जो हमारा वेबसाइट है या वास्तु शिखर के मोबाइल ऐप के थ्रू आप पूरा कोर्स सीख सकते हैं। इसका जो ड्यूरेशन है वो तीन महीने का है, लगभग लगभग सत्तर घंटे का यह पूरा का पूरा क्लास होगा। चार चैप्टर हर सप्ताह में आपको दिया जाएगा। साथ ही साथ हर सप्ताह में एक लाइव क्लास होगा जो लगभग दो से ढाई घंटे का होगा। जो आप चार चैप्टर पर स्टडी करते हैं उसमें जो डाउट्स होंगे उस डाउट्स को क्लियर करेंगे हम लाइव सेशन में। जो अभी मैं जैसे मैं आपको बता रहा हूं, जिस बोर्ड पे हम लोग अभी स्टडी कर रहे हैं, जो वीडियो को कोर्स के बारे में समझ रहे हैं, इसी बोर्ड पे पूरा का पूरा ज्योतिष सिस्टम का क्लास बनाया गया है। एक एक चीज को डिटेल में लिख के समझाया गया है। फिर हम लोग पीडीएफ नोट्स स्टडी करेंगे, यानी पहला स्टेज चार चैप्टर एवरी वीक आपको मिलेगा देखने के लिए, समझने के लिए, स्टडी के लिए। फिर लाइव सेशन उस डाउट्स को क्लियर करने के लिए, साथ में पीडीएफ में नोट्स होंगे इसको आप रीड करेंगे। फिर है लाइफ टाइम मेंबरशिप मिलेगा आपको, इसके साथ साथ सारे केस स्टडीज होंगे और हर महीने आपको ई मैगजीन मिलेगा जिसमें किसने कुंडली देख के क्या देखा, कुछ नई चीजें जिसने भी सीखा वो डला होगा, और ज्योतिष और वास्तु से रिलेटेड नए नए आर्टिकल हर सप्ताह पोस्ट होंगे मैगजीन में।
अब हम लोग स्टडी करते हैं कि एक्चुअल में इस ज्योतिष सिस्टम में हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं। हम लोग इसमें बेसिक्स स्टडी करेंगे, प्लैनेट्स के बारे में, प्लैनेट्स क्या होते हैं, बारह राशियों के बारे में, सत्ताईस नक्षत्र के बारे में, बारह घर के बारे में जो कुंडली का होता है, महादशा सिस्टम क्या है, महादशा कैसे देखते हैं, प्रेडिक्शन करेंगे वैदिक ज्योतिष का कि लग्न कुंडली और बाकी डिटेल को कैसे देख के प्रेडिक्शन किया जाता है। यहां तक हम लोग ये प्रेडिक्शन तक स्टडी करेंगे और असली खेल अब शुरू होगा जब हम लोग कृष्ण मूर्ति पद्धति के तरफ चलेंगे, केपी ज्योतिष सिस्टम के बारे में स्टडी करेंगे, रूल्स के बारे में समझेंगे केपी ज्योतिष के, उसके गोल्डन रूल्स स्टडी करेंगे। केपी ज्योतिष जो है पूरा का पूरा नक्षत्रों पे आधारित है। तो हमने जो कोर्स डिजाइन किया वो केपी एंड नाड़ी Astrology, दो Astrology सिस्टम को एक साथ मिलाया। आपको लगता होगा ये दोनों बहुत अलग-अलग हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। नाड़ी ज्योतिष केपी ज्योतिष का ही एक हिस्सा है, इसलिए आपको बिल्कुल भी महसूस नहीं होगा कि आप एक अलग ज्योतिष सिस्टम स्टडी कर रहे हैं। दोनों लगभग लगभग एक ही तरह के हैं। केपी का एक पार्ट है नाड़ी। तो हम लोग जब पढ़ेंगे तो चैप्टर वाइज पढ़ेंगे। क्या होता है, आप पूरा ज्योतिष सीख लेते हैं, आपको कुंडली देखने नहीं आता। कई सारे स्टूडेंट आते हैं, पूरा ज्योतिष पढ़ लिया, कुंडली देखने नहीं आता। तो ऐसा क्या पढ़ के फायदा है? हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर वाइज एजुकेशन, यानी कुंडली में शिक्षा कैसे देखते हैं वो स्टडी करेंगे। टेंथ का एग्जाम दे, ट्वेल्थ का एग्जाम दे, कौन से एग्जाम में कितना परसेंट रिजल्ट लेके आएगा, लगभग लगभग वो हम लोग गाइड कर सकते हैं एजुकेशन पढ़ने के बाद। तो क्या है, आपने जैसे एजुकेशन चैप्टर कंप्लीट किया, आपको एजुकेशन के बारे में देखने आ गया, अब आप प्रैक्टिकल करना शुरू करते हैं। किसी भी कुंडली को उठा के आप एजुकेशन से रिलेटेड सब कुछ बता देते हैं, यानी आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है। फिर हम लोग पढ़ते हैं प्रॉपर्टी, प्रॉपर्टी परचेज करने चले हैं, मिलेगा नहीं मिलेगा, प्रॉपर्टी में लॉस होगा या फायदा होगा, तो हम लोग सारा इसका स्टडी करेंगे कृष्ण मूर्ति ज्योतिष के सिद्धांतों के अनुसार। केपी में एक प्रॉपर्टी सीख जाने के बाद आप प्रॉपर्टी से रिलेटेड हर चीज देख सकते हैं कुंडली का। हो सकता है उस समय आपको बच्चे या ट्रैवल या मैरिज से रिलेटेड नॉलेज ना हो, पर जैसे ही आप चैप्टर कंप्लीट करते हैं उस चैप्टर से रिलेटेड सारा नॉलेज आपको आ जाता है। फिर हम लोग पढ़ेंगे लिटिगेशन, केस मुकदमा, कि केस मुकदमा कब होगा, लिटिगेशन होगा नहीं होगा, और लिटिगेशन है तो कौन से ग्रह में किस तरह के लिटिगेशन होते हैं, वो सारा स्टडी करेंगे। फिर है मैरिज, लव मैरिज है, अरेंज मैरिज है, मैरिज लाइफ कैसी है, और कहीं डाइवोर्स का तो योग नहीं बन रहा या नो मैरिज का योग तो नहीं है, वो सारा स्टडी करेंगे एक एक पॉइंट बाय पॉइंट। साथ में फिर पढ़ेंगे ट्रैवल, विदेश जाने की इच्छा है, तैयारी कर रहे हैं, जा नहीं पा रहे हैं, तो कौन सा ग्रह योग बनाएगा, केपी की सहायता से स्टडी करेंगे। और इसके बाद पढ़ेंगे बच्चा, बेबी से रिलेटेड स्टडी करेंगे कि बेबी योग है या नहीं है, बेबी का कई बार क्या होता है, बेबी का कस्टडी को लेकर झगड़ा होता है डाइवोर्स के बाद, तो बेबी का कस्टडी किसके तरफ जाएगा, मदर के तरफ या फादर के तरफ, वो बेबी के कुंडली में होता है, किसका सुख लिखा है। तो ये सारा स्टडी करेंगे। फिर इसके बाद करियर से रिलेटेड है, करियर में ग्रोथ होगा या नहीं होगा, नौ जॉब मिलेगा नहीं मिलेगा, प्रमोशन का योग बनता है या नहीं बनता है, वो सारा हम लोग स्टडी करेंगे। इसके बाद गाड़ी का सुख लेना है तो गाड़ी के सुख से संबंधित स्टडी करेंगे केपी की सहायता से कि गाड़ी वाले कॉम्बिनेशन ग्रह में बनते हैं या नहीं बनते, वो सारा स्टडी करेंगे। फिर स्टडी करेंगे एज, लॉन्गिटिविटी कि व्यक्ति की लाइफ कैसी है, लॉन्ग लाइफ है या शॉर्ट लाइफ है। कृष्णमूर्ति जी ने बहुत सटीक कैलकुलेशन बताए हैं लॉन्गिटिविटी से रिलेटेड। इसके बाद जो अगला जो चैप्टर होगा वो होगा प्रश्न कुंडली का। केपी का जो प्रश्न कुंडली सिस्टम है वो बहुत ही जबरदस्त और मैं कहूँगा 100% एक्यूरेट रिजल्ट आता है। कृष्णमूर्ति जी कहते हैं कि जब कोई व्यक्ति प्रश्न पूछता है या कुंडली दिखाने आता है या कुछ भी पूछने आता है तो वो अभी ही क्यों आया, एक दिन पहले क्यों नहीं आया, एक दिन बाद क्यों नहीं आया, अभी ही कुंडली दिखाने या प्रश्न पूछने के लिए कॉल क्यों किया, एक घंटा पहले क्यों नहीं किया। वो कहते हैं कि जब कोई व्यक्ति आपके पास आता है या जब कोई व्यक्ति प्रश्न पूछता है तो उसके पीछे भी रूलिंग प्लैनेट का रोल होता है। तो केपी सिस्टम में रूलिंग प्लैनेट का बहुत बड़ा रोल है। वो कहते हैं कि जो ग्रह प्रश्न पूछने के लिए विवश कर देते हैं, जो ग्रह ज्योतिष तक जाने के लिए विवश कर देते हैं, उसी ग्रह को देखिए, उस व्यक्ति के प्रश्न का जवाब, उस व्यक्ति के क्वेश्चन का आंसर उसी में छिपा हुआ है। फिर हम लोग पढ़ेंगे मैजिक ऑफ रूलिंग प्लैनेट और न्यूमरोलॉजी। मैंने थोड़ा इसमें अलग सा रिसर्च किया है कि हम कैसे रूलिंग प्लैनेट्स को नंबर्स के साथ टैली करें। चार लोग हैं, चुनाव लड़ रहे हैं, चुनाव ए जीतेगा, बी जीतेगा, सी जीतेगा या डी जीतेगा। नंबर्स के थ्रू रूलिंग प्लैनेट की सहायता से बता सकते हैं कि इस चुनाव में कौन जीतेगा। बस कंडीशन एक होता है कि कृष्णमूर्ति जी कहते हैं कि जब तक कोई प्रश्न मैच्योर नहीं हो जाता, जब तक कोई प्रश्न पक के तैयार नहीं हो जाता, तब तक वो सही फल, सही रिजल्ट नहीं देता। तो कहते हैं कि कृष्णमूर्ति पद्धति में क्वेश्चन अगर सटीक है, क्वेश्चन अगर जेन्युइन है, क्वेश्चन अगर मैच्योर हो गया है तो 100% इसका सही रिजल्ट आता है। और हम लोग क्लासेस के टाइम पे ही बहुत सारा ऑलरेडी प्रैक्टिकल करते हैं। किसी स्टूडेंट के मन में कोई इच्छा थी, उसने फोन की कि मुझे परेशानी है या ये घटना कब घटेगी, जब हम लोग प्रेडिक्शन करते हैं, जब उसका रिजल्ट सही आता है और जब सभी स्टूडेंट्स को पता चलता है कि किस तरह से हमने स्टडी किया और इसका रिजल्ट इतना सटीक आया है, तो उनके अंदर एक फेथ, एक ट्रस्ट क्रिएट होता है और उसके बाद वो उसी मेथड को फॉलो करके प्रेडिक्शन करते हैं।